जिन्दगी की राह में हमें कुछ ऐसे लोग मिल जाते हैं, जो हमारे दिल पर अपनी एक छाप छोड़ जाते हैं। जो हमें की बैसुहारा जानवर की मदद करें। राघव घाकर जब मध्यप्रदेश के डपरार रेलवे स्टेशन पर पहुँचे तो उन्होंने देखा कि एक शक्स चिलचिलाती गर्मी में लोगों को मुफ्क में ठंड़ा पानी पिला रहा है। इनकी कहानी बताती है कि विपलेट फॉर्म पर ट्रेन के आते ही भाकर आते हैं और एक एक जनवरी से पानी के लिए पूछते हैं। आज के दुनिया में जहां हम सब लोग सिर्फ पैसुन कमाने के बारे में सोचते हैं वहाँ ये शक्स हम सब को प्रेवरत कर रहा है। उन्हें लोगों के पैसुन क जरूरत नहीं थी बलकि लोगों के दुआओं की जरूरत थी।